namaste. देखते हैं आपके पार्टनर की करंट फीलिंग क्या है और फिर हम देखेंगे उनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपके लिए। ठीक है, पहले उनकी करंट फीलिंग जान लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर है एडजस्टमेंट are required. आपके पार्टनर में भी पास्ट में बहुत ज़्यादा अपने ही एटीट्यूड में जी रहे थे, या आपकी कोई बात नहीं मान रहे थे, या किसी भी चीज़ के लिए वो इंसान बिल्कुल भी एडजस्ट नहीं करता था। लेकिन अब वो इंसान इस एनर्जी में है कि अब वो आपके लिए एडजस्ट करने के लिए तैयार है। जो कुछ भी बातें हैं आप दोनों के बीच में, जो कुछ भी चल रहा है, या अगर आपने कुछ कहा हो और इस इंसान ने बिल्कुल वो बातें आपकी नहीं मानी है, तो ये इंसान अब आपके लिए एडजस्ट करना चाहते हैं क्योंकि वो आपको बहुत मिस करते हैं। ठीक है, तो वो कोशिश करेंगे इसके आगे एडजस्ट करने की। डेफिनेटली वो इंसान अब बहुत सारा प्यार आपको देना चाहता है। ये जो कोई भी सिचुएशन है, मे बी पास्ट में बहुत झगड़े हुए हैं, जैसे कि इस इंसान ने बिल्कुल एडजस्ट नहीं किया था और आपकी बातें नहीं मानी थी, तो बहुत झगड़े भी हुए हैं या मनमुटाव हुए हैं, मन ही मन आप एक दूसरे के ऊपर बहुत नाराज़ हो। तो अब ये पर्सन इस सिचुएशन में love, प्यार से हैंडल करना चाहते हैं। Bring love into the situation. आपके पार्टनर अब आपसे प्यार से बात करेंगे। ठीक है, वो अब आपके लिए हर चीज़ कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहते हैं क्योंकि वो इंसान अब आपके बिना नहीं रह पा रहे हैं, और वो प्यार से हैंडल करेंगे, आपसे प्यार से बात करेंगे। ठीक है, कुंभ राशि हो सकती है आप में से कुछ लोग। It's time to release negativity. देखो, आपके पर्सन जो कुछ भी नेगेटिव ख्याल है उनके मन में, इमोशंस are running high. ये पर्सन बहुत ज़्यादा इमोशनली फील कर रहे हैं, इनके जो इमोशंस है आपके लिए बहुत ज़्यादा हाई हो रहे हैं, इसीलिए वो कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार है, इसीलिए वो इंसान एडजस्ट करने के लिए तैयार है, क्योंकि वो इंसान आपके बिना नहीं रह पा रहे। ठीक है, तो बहुत सारे इमोशंस, और उस इंसान को ऐसा लगता है कि जो कुछ भी आपने एफर्ट किए हैं उस इंसान के लिए, अब वो सारे एफर्ट काम मतलब उसका फल आपको मिलेगा। ठीक है, जो कुछ भी आपने दिया है या जो कुछ भी आपने कोशिश की है इस इंसान के लिए, अब ये इंसान सारे अपने मन में जो कोई भी नेगेटिव ख्याल है उससे बाहर निकालना चाहते हैं, एडजस्टमेंट करना चाहते हैं। और आपने उस इंसान के लिए जो एफर्ट किया है, जो हार्डवर्क किया है, चाहे आपने उस इंसान को मनाने की कोशिश की हो, जो कुछ भी, तो वो उसका फल आपको मिलने जा रहा है। और वो इंसान नेगेटिव ख्याल अपने दिमाग से हटाने वाले हैं और उनके इमोशंस तो बहुत ज़्यादा हाई रहने वाले हैं आपके लिए, वो बहुत ही इमोशनली फील करते हैं आपके लिए। ठीक है, तो ये सब कुछ यहाँ पर चल रहा है। ठीक है, तो ये है आपके पार्टनर की एनर्जी। अब unki current feeling जान लेते हैं और फिर नेक्स्ट एक्शन भी देखेंगे।
क्या सोच रहे हैं आपके पर्सन? अरे कुछ तो झूठ बोला गया है आपसे और अभी भी वो पर्सन आपसे वो झूठ छुपाने की कोशिश करते हैं। ऐसा कुछ है जो अगर आपको पता चल गया तो फिर आप और नाराज़ हो जाओगे, और ये इंसान बिल्कुल नहीं चाहते कि अब आप उनके ऊपर नाराज़ हो, तो वो इंसान वो बातें छुपाने की कोशिश कर रहे हैं। मुझे ऐसा लगता है कि इंसान ने हमेशा ही आपसे कुछ छुपाया है जो शायद अगर आपको पता चल गया तो उसके बाद आप दोनों में बात नहीं हो रही है, या अगर अभी तक आपको नहीं पता चला तो आगे चलकर आपको पता चल सकता है। तो ये इंसान उस बात को छुपाने की पूरी कोशिश कर रहा है। वो कोई भी बात हो सकती है, कोई भी, ठीक है, चाहे इस इंसान को कोई एडिक्शन हो, चाहे ये इंसान किसी और से बात कर रहा हो, कुछ भी हो सकता है, ठीक है। तो वो इंसान पूरे पूरी कोशिश करेगा उस बात को छुपाने की और अभी भी कर रहा है। कुछ मन में छुपा कर रख रहे हैं आपके पर्सन। और देखो यहाँ पर है थ्री ऑफ कप्स। बहुत चांसेस है कि यहाँ पर किसी थर्ड पार्टी की वजह से आपका और इस इंसान का जो रिश्ता था वो टूट गया, और अब ये इंसान आपके साथ सेलिब्रेशन चाहते हैं, अब वो आपके साथ खुश रहना चाहते हैं, अब वो आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं, और अब वो आपके लिए सब कुछ एडजस्ट करने के लिए तैयार है। मे बी अगर किसी थर्ड पार्टी के लिए इस इंसान ने आपको छोड़ दिया था, ज़रूरी नहीं कि हर किसी के साथ रेजोनेट हो। अगर किसी थर्ड पार्टी के लिए इंसान आपकी ज़िंदगी से चला गया था तो इस इंसान को आपकी अहमियत समझ में आ गई है और अब वो इंसान आपके साथ एक न्यू बिगनिंग चाहता है, कमिटमेंट देना चाहता है। मे बी कमिटमेंट इशू हो सकता है, मे बी आप बहुत ज़्यादा इस इंसान के पीछे पड़े थे शादी के लिए कि तुम शादी का वादा करो या शादी की बात करो या मेरे घर वालों से बात करो, ऐसा कुछ आप कह रहे थे। तो अभी इंसान रेडी है उस बात के लिए, कोशिश करेंगे। और टेन ऑफ कप्स के एनर्जी बता रही कि इंसान बहुत ज़्यादा इमोशनल हुए जा रहे हैं। उस इंसान की दुनिया आप ही हो, वो बहुत ज़्यादा ऑनलाइन सर्च करते। टेन ऑफ कप्स की एनर्जी बता रही कि इंसान बहुत इमोशनली सोच रहा है आपके लिए, और यहाँ पर भी इमोशंस हाई है उनके, ठीक है। और the world, उनकी दुनिया अधूरी है, सोनी है। देखो यहाँ पर बहुत ऐसे लोग हैं जिनके साथ कुछ धोखा हुआ है, जैसे कि थर्ड पार्टी हो सकती है, बहुत चांसेस है। और इस इंसान को समझ में आ चुके हैं अपनी गलतियाँ, और इसीलिए अब वो इस नेगेटिव एनर्जी से आपको भी निकालना चाहते हैं, खुद को भी निकालना चाहते हैं। और टेन ऑफ सोर्ड्स की एनर्जी बता रही है कि इस रिलेशन का एक रिबर्थ होने वाला है, डेफिनेटली होने वाला है। जो कुछ भी आपने दर्द सहा है, जो तकलीफ़ आपको मिली है, ये इंसान समझ पा रहा है आपका दर्द, ठीक है। और इसी वजह से वो अपने जो उसने गलत काम किए है उसका पश्चाताप करना चाहते हैं, और वो इंसान आपको कमिटमेंट देना चाहते हैं। टेन ऑफ सोर्ड्स के एनर्जी बता रही कि डेफिनेटली इस इंसान ने किसी और के लिए आपसे झूठ बोला है, किसी और के पीछे इंसान चला गया था, बहुत चांसेस है कि यहाँ पर थर्ड पार्टी है और ये इंसान अब समझ चुका है कि आपकी अहमियत क्या है, आपका प्यार इस इंसान के लिए कितना ज़रूरी है, आप इस इंसान के लिए कितना ज़रूरी हो, ये सब कुछ आपके पार्टनर जान चुके हैं और अब वो आपको कमिटमेंट देने के लिए तैयार है। वो इंसान आपको मैनिफेस्ट कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा मैनिफेस्ट कर रहे हैं। चालाक भी है आपके पार्टनर, दिमाग से ज़्यादा सोचते हैं, दिल से कम सोचते हैं। वो इंसान इतना ज़्यादा अट्रैक्शन फील करता है आपके लिए कि वो आपके बिना नहीं रह सकता। वो आपको इसलिए मैनिफेस्ट करने की पूरी कोशिश कर रहा है। एक बार हम टेन ऑफ सोर्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं, ठीक है। टेन ऑफ सोर्स राशि कौन सी कौन सी है? कैंसर, स्कॉर्पियो, पाइसेस है, लिब्रा, एक्वेरियस, जेमिनी है। टेन ऑफ सोर्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं। ओके, तो जो ये इस इंसान ने आपको जो धोखा दिया है पास्ट में, जो कुछ भी इसने गद्दारी की या झूठ बोला आपके साथ, ठीक है, तो ये इंसान उसी चीज़ में अटका हुआ है। ये इंसान चाहकर भी उन बातों से खुद को नहीं निकाल पा रहा, जबकि वो चाहता है कि उस निगेटिव एनर्जी से खुद को निकाले। यहाँ पर देखो ऊपर ही है कि उस निगेटिविटी से इंसान रिलीज़ करना चाहता है खुद को भी, आपको भी, लेकिन ये इंसान चाहकर भी उस एनर्जी से अपने आप को नहीं निकाल पा रहे हैं, स्टक फील कर रहा है। इस इंसान को डर लग रहा है कि इसने आपके साथ जो गलत किया, अब वो किस मुंह से आपके सामने आएंगे, कैसे बात करेंगे आपसे, और इसीलिए आपके पर्सन स्टक है। एट ऑफ सोर्स की एनर्जी है, खुद को अटका हुआ फील करते हैं, आंखों पर जैसे कि पट्टी बंधी हुई है। इस इंसान को बहुत रिग्रेट है इस बात का कि वो आपको नहीं पहचान सके। इस इंसान को बहुत ज़्यादा रिग्रेट है इस बात का कि वो उसने आपके प्यार की कदर नहीं की। सेवन ऑफ सोर्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं। यहाँ पर सेवन ऑफ सोर्स क्यों है? सेवन ऑफ सोर्स को क्लैरिफाई कर लेते हैं। डेफिनेटली इसने जो कुछ भी झूठ बोला, ठीक है, इसने झूठ बोला, आपके साथ धोखा करने की कोशिश की, अब तो ये इंसान अब खुद की गलतियों के ऊपर बहुत ज़्यादा सोच रहा है, रिग्रेट है और अपनी ही गलतियों पर बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं कि मैंने ऐसी गलती नहीं करनी चाहिए थी, मैंने उसके साथ ये धोखा नहीं करना चाहिए था। वो इंसान बहुत ज़्यादा हर्मिट मोड पर है, बहुत ओवर थिंकिंग कर रहे हैं अपनी गलतियों के बारे में। देखो मिलने की चाहत कितनी ज़्यादा है। Six of cups, emotions, three of cups क्यों है यहाँ पर? यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स क्यों है? यहाँ पर थ्री ऑफ कप्स क्यों है? थ्री ऑफ कप्स यहाँ पर क्यों है? तो एस ऑफ पेंटाकल्स, वो इंसान आपके साथ न्यू बिगनिंग चाहता है, वो आपके साथ खुश रहना चाहता है। उसने जो गलतियाँ की वो चाहते कि आप उनको माफ़ करें, वो आपको god गिफ्ट मानते हैं। उस इंसान को लगता है कि अगर वो आपको कोई सॉलिड ऑफर देंगे, ठीक है, तो आप में भी मान जाओ। ऐसा एक विश्वास भी है उनके मन में कि अगर वो आपको कमिटमेंट देंगे, अगर वो आपसे शादी की बात करेंगी तो आप मान जाओगे।
ये इंसान आपको इस सॉर्ट ऑफर देने की तैयारी में है और ये इंसान आपके साथ वक्त बिताना चाहता है, आपके साथ एक खूबसूरत डेट पर जाना चाहता है। और एस ऑफ पेंटाकल्स के एनर्जी बता रहे कि इंसान आपके लिए कोई गिफ्ट भी खरीद सकता है और वो गिफ्ट देकर आपके साथ वो खुशी खुशी टाइम स्पेंड करना चाहता है। वो गिफ्ट देकर वो आपको बहुत खुश करना चाहता है, आपकी तरफ बढ़ने के लिए तैयार है। वो इंसान कितना भी खुद को स्टक फील करे, लेकिन उस इंसान की इच्छा है आपसे मिलना, ठीक है। अब मेरे जो व्यूअर्स हैं वो क्या सोच रहे हैं? आपको लगता है कि ये इंसान बड़ा चालाक है, आपको लगता है कि ये इंसान बहुत छुपाता है। देखो, आपके जो पार्टनर है निगेटिव और पॉजिटिव सोच रहे हैं और आप भी बहुत ज़्यादा निगेटिव और पॉजिटिव सोच रहे हो, दोनों एक दूसरे को मिरर कर रहे हो। और the high priestess की एनर्जी बता रही कि आपके पार्टनर का जो ऑरा है बहुत ही, मतलब आप उस इंसान की तरफ खींचे चले जाते हो, आपको एक अट्रैक्शन सा हो जाता है। जब भी वो आपसे बात करता है तो आप उसकी बातों में खो जाते हो, आप सब कुछ भूल जाते हो। जब वो इंसान आपके सामने आकर आपसे बात करने लगता है तो आप सारी तकरार जो है सब कुछ भूल जाते हो और खो जाते हो इस इंसान में। इतना ज़बरदस्त उस इंसान का ऑरा है, वो ऑरा आपको बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करता है। रही बात इस इंसान के छुपाने की, हाँ बातें तो ये इंसान छुपाते हैं और आपको भी ये पता है, ठीक है। तो आपको लगता है कि ये इंसान इतना सब कुछ छुपाता है, झूठ बोलता है। The high priestess की एनर्जी बता रहे कि आप बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअल मानते हो इस रिलेशन को। आपकी बड़ी द्विधा परिस्थिति हो गई है, दो दो थॉट्स कंटिन्यू आपके मन में चले जा रहे हैं। आपको नहीं समझ में आ रहा है कि अब आपको क्या डिसीजन लेना चाहिए इस इंसान के लिए। एक तो आप धोखा खाए हो, ऊपर से आपको इस इंसान की तरफ जाना भी है, मतलब एक तरफ दुख भी है और इस प्यार की एक न्यू बिगनिंग भी आप चाहते हो। तो आप खुद कंफ्यूज हो कि अब आपको क्या करना है, जाना है कि नहीं जाना है, इसको माफ़ करना है कि नहीं करना है। मतलब रहा भी नहीं जा रहा है और इस इंसान को माफ़ करे कि ना करे, ऐसा कुछ शोर आपके मन में चल रहा है। आपके आंखों पर जैसे कि पट्टी बंधी है, स्टक हो गए हो आप भी, और दो दो थॉट्स आपके भी मन में चल रहे हैं। और एक तरफ ये इंसान आपकी दुनिया बन चुका है, इसके बिना आप रह भी नहीं सकते, इसके बिना मन बेचैन हो जाता है आपका, सब कुछ अधूरापन सा लगता है। आपको लगता है कि इसके बिना आपकी लाइफ कंप्लीट नहीं है, कंप्लीशन फील करते हो आप इस इंसान के साथ। और आप चाहते हो कि आपकी सारी विश कंप्लीट हो जाए, जो भी सपने सजाए हैं आपने इस इंसान के लिए, जो भी इच्छाएं हैं वो सारी पूरी हो जाए, ऐसा आप सोच रहे हो। और आप इस इंसान के बिना आपका मन लगता ही नहीं है, इसी के साथ आप कंप्लीट फील करते हो, ठीक है। तो ये सारे आपके थॉट्स हैं। देखते हैं इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा आपको लेकर, ठीक है। आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा, इनका नेक्स्ट एक्शन क्या होगा। Universe please guide.
ओह my god, इनका नेक्स्ट एक्शन देख रहे हो, 8 ऑफ वॉन्ड्स। इनका नेक्स्ट एक्शन है कि वो आपको कॉल मैसेज करने वाले हैं। यही इनका नेक्स्ट एक्शन है आपके लिए, क्योंकि वो इंसान भी आपके बिना नहीं रह सकते, वो भी अपनी गलतियों के ऊपर बहुत ज़्यादा सोच विचार कर रहे हैं और इनका नेक्स्ट एक्शन है आपसे बात करना, कम्युनिकेशन, कॉल, मैसेज, ठीक है। 8 ऑफ वॉन्ड्स, राशि है एरीज, लियो, सजिटेरियस। इनका नेक्स्ट एक्शन है इस प्यार में बैलेंस लाना, इस रिलेशन में बैलेंस लेकर आना। यही आपके पार्टनर का नेक्स्ट एक्शन है आपके लिए। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही ज़्यादा। वो पर्सन आपके बिना नहीं रह सकते और वो बैलेंस करना चाहते हैं और वो इंसान बहुत ही स्पिरिचुअली फील करने लगे हैं आपको, और आप भी उस इंसान को बहुत ही ज़्यादा स्पिरिचुअली फील करने लगे। पता नहीं आपको पता है कि नहीं, लेकिन यहाँ पर कुछ लोग ऐसे हैं जिनके ये जो रिश्ता है बहुत ही डिवाइन है, twinflame जर्नी में भी हो सकते हैं कुछ लोग। मैजिशियन, इनका नेक्स्ट एक्शन है सोच समझ कर डिसीजन लेना, और वो इतना ज़्यादा अट्रैक्शन फील करेंगे आपके लिए कि वो रोक नहीं पाएंगे खुद को, वो आपकी तरफ खींचे चले आएंगे। चुंबक के जैसे बनने वाले हो आप इस इंसान के लिए, और इस इंसान को लगेगा ऐसा कि इस रिलेशन में एक न्यू बिगनिंग करना है, रिस्क भी लगेगा, ठीक है। उनका नेक्स्ट एक्शन एक न्यू बिगनिंग है, लेकिन उस इंसान को डर भी लगेगा, लेकिन फिर भी वो जो रिस्क है वो उठाने के लिए तैयार रहेंगे। वो एक न्यू बिगनिंग चाहते हैं। उनका नेक्स्ट एक्शन यही है कि वो आपके साथ एक नई शुरुआत करेंगे, इस रिलेशन में बैलेंस लेकर आएंगे, कॉल करेंगे, मैसेज करेंगे, ठीक है, और सब कुछ ठीक कर देंगे, आपको समझाएंगे, प्यार से समझाएंगे और सब कुछ ठीक कर देंगे, क्योंकि वो इंसान इतना ज़्यादा अट्रैक्शन फील करने वाला है आपके लिए कि वो खुद को रोक नहीं पाएगा, वो आपकी तरफ चल कर आएगा, ठीक है। अब देखते हैं क्या गाइडेंस है। वाह, हम गाइडेंस देख रहे हैं और कार्ड भी आया है गाइडेंस, तो आपको किसी से गाइडेंस लेने की आवश्यकता है। नंबर 3 आपके लिए कुछ खास हो सकता है। कंप्लेशन, आपके लाइफ में तभी कंप्लेशन आएगा जब आप पॉजिटिव सोच के साथ आगे बढ़ोगे, जब अपने गुस्से पर कंट्रोल करोगे और किसी से गाइडेंस लोगे, ठीक है। आपकी विश कंप्लीट होने वाली है। क्रिएटिविटी, आपको अपनी क्रिएटिविटी का पूरा इस्तेमाल करना है। ओवरऑल लाइफ के बारे में हम देख रहे हैं कि अगर आप किसी क्रिएटिव फील्ड में जाते हो तो ये आपके लिए बहुत अच्छी बात होगी। आपकी कुंडली में शुक्र बहुत मजबूत हो सकता है, आपको सारी भौतिक सुविधाएं मिलने वाली हैं, आपकी सारी इच्छाएं पूरी होने वाली हैं, ठीक है। आप बहुत खूबसूरत भी हो सकते हो। कार्ड नीचे गिर गया था, यहाँ पर the creator है और कॉन्शियसनेस। आपको ज़रूरत है मेडिटेशन करने की, आपको ज़रूरत है अपनी ज़िंदगी की एक नई शुरुआत करने की, और आप ऐसे इंसान हो जो बहुत लीडरशिप क्वालिटी भी आप में है, आप लोगों को लीड कर सकते हो, ठीक है। The creator, आप खुद ही क्रिएट कर सकते हो। आपको जैसे भी खूबसूरत ज़िंदगी चाहिए आप खुद क्रिएट कर सकते हो। आप में बहुत अट्रैक्शन हो सकता है, आपका जो ऑरा है या आपकी जो खूबसूरती है बेहद कमाल की है, लोग अट्रैक्ट हो जाते हैं आपकी तरफ।
और आपको सच्चाई के साथ आगे बढ़ना है, ठीक है। झूठ का सहारा लेकर आप आगे नहीं बढ़ सकते, ठीक है। तो आपको सच्चाई के साथ आगे बढ़ना है लाइफ में, और आप हर वो चीज़ हासिल कर सकते हो जो आप चाहते हो, क्योंकि आप में वो ज़िद्दीपन है, आप में वो जुनून है। जो कुछ भी आप पाना चाहते हो बस पा कर रहते हो। तो ऐसा एक जुनून आपके अंदर है, बहुत ज़्यादा पैशनेट सा फील करते हो जो भी चीज़ आप चाहते हो उसके लिए। तो हाँ, आप कर सकते हो, आप जो चाहते हो आपको मिल सकता है, ठीक है। सच्चाई के साथ आपको आगे बढ़ना है। और राइपनेस, डिवाइन टाइम पर सब कुछ ठीक होने वाला है। दी लवर्स, क्या बात है गाइस, क्या बात है। आपने जो एक्सपीरियंस, आपने जो अनुभव लिए हैं ज़िंदगी में, उसके आधार पर आगे बढ़िए। आपका प्यार आपको डिवाइन टाइम पर मिलने वाला है, चिंता करने की ज़रूरत ही नहीं है, ठीक है। दी लवर्स बता रहा है कि आपको प्यार मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। खुद को हील करना ज़रूरी है। जब तक आप खुद को हील नहीं करोगे तो आगे कैसे बढ़ोगे। खुद को हील करो आगे बढ़ने के लिए। कम्युनिकेशन ज़रूरी है। अगर आप जो कुछ भी अपने लाइफ में करना चाहते हो, चाहे बिजनेस कर रहे हो, चाहे जॉब कर रहे हो, चाहे relationship को निभाना हो, आपको अपना कम्युनिकेशन स्किल सुधारना होगा और बहुत जल्द आपको कम्युनिकेशन रिसीव होगा आपके पार्टनर की तरफ से, ठीक है। तो ये बात है। देखो, एंजल की ब्लेसिंग आपके ऊपर है, आपको डरने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, चिंता करने की ज़रूरत नहीं है। god की ब्लेसिंग है, एंजल की ब्लेसिंग है, विश्वास के साथ आगे बढ़ना है, खुद को हील करना है और लाइफ में आगे बढ़ते जाना है। आपको प्यार भी मिलेगा और जो कुछ भी आपके सपने हैं वो सपने भी पूरे होंगे, ठीक है। तो यही थी आपकी रीडिंग। अगर आपके साथ रेजोनेट करता है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय।